वेल्कम बैक तो दे ब्रैंड लाइफ इंडिया दोस्तों आपने मूवीज में हमर को जरूर देखा होगा बहुत सारी मूवीज में इसे लिया गया है जिसमें यह आपको फुल ओफ एक्शन करते हुए इस कार को दिखा गया है यह चीजों को तोड़ते फोड़ते हुए कहीं अन्टील उन्निस सव आणवे 1902 के बाद ये कार जोकी एम जनरल नाम के कमपणी बनाती थी वह सिर्फ आर्मी के लिए बनाती थी उन्निस सव आणवे से लेकर उन्होंने ये सिविलियन्स के लिए भी बनाया हमर की बिल्कुल्टी एंड उसका इंजन यह इसकी USP है, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, यह US Army को ही दी जाती थी, US Army ही इसे यूज़ करती थी, और आपने देखा होगा किसनी tough situations, wars में इस कार को यूज़ किया गया है, in fact अभी भी यूज़ किया जाता है, इसे air drop किया जाता है, snow में चलाया जाता है, इसे sand में यूज़ किया जाता है, कहीं पे भी यह आपको निराश नहीं करती है, इसका engine इतना powerful है कि यह straight wall पे, खड़ी wall पे चड़ जाती है, आप समझ सकते हो कितनी powerful engine है इसका, यही सब खूबी है, इस कार को लोगों का favorite बनाता है, US Army जब कहीं पे war पे जाता था, तो इस कार को यह airdrop करते थे, जिसके बाद भी यह गाड़ी नीचे गिरने के बाद भी यह चल पड़ती थी, और उसके बाद यह दुस्चमनों का खात्मा करते थे, यही तो खासित है, इनी सारी खूबियों से लोगों का यह favorite बन चुका है, इंडिया में भी कई बड़े famous man and actor इस महेंदर सिंग दोनी, हर बजन सिंग, सुनील शेक्टी, जेजी भी, मिकका जो की सिंगर है, initially इनोंने इसके 3 variants launch करे थे, H1, H2 और H3, जितनी भी हमार आपने अब तक रोड पे देखी होंगी, वो H1, H2 और H3 होंगी, और यह सिवील यह variant होंगी, बाकि कुछ एक ऐसी भी हम होती है, जो की scrap में लोग उठा लेते हैं, जिसकी आपने इंडिया में देखा हुआ है, जीप आपको मिल जाती है, जो की retired हो जाती है, आर्मी से, उसे हम auction में खरीद लेते हैं, और उसके बाद modify करके चलाते हैं, वैसे ही, US Army में जो हमर जो होती है, जो retire हो जाती है, उनको ये auction में बेच देते हैं, तो उसको भी लोग acquire कर लेते हैं, और उसके बाद उसको modify करके चलाते हैं, तो ये कुछ एक ways है, अपने इस car को चलाने के, और own करने के, दो जात दस के बाद इनको बंद क्यूं कर दिया, इस car को बेचना, civilians के लिए, तो क्यूंकि ये company AM General ज्यादा profitable नहीं थी, और ये car civilians के लिए बनाने के बाद भी इनको ज्यादा profit हो नहीं रहा था, उसके बाद 2021 में, जनरल मोटर ने इस car को खरीद लिया, इसका brand को खरीद लिया, और इसको all electric बना दिया, और उसके बाद इस car को new branding के साथ बेचा गया, खैर इस car ने उस तरह के, जिस त sales figure लाके नहीं दिया, बट हाँ, अभी फिलाल एक average numbers के साथ ये car चल रही है, that's okay, but modification में अभी इसका बहुत ही बड़ा scope है, recently, Denton नाम की एक company है, Denton Arts, उन्होंने इस car को modify किया है, क्यों Denton Arts के ये जो car है, आपको एक devil look देती है, looks wise, अगर ये आपको, आप normally road पे car चला रहे ह You'll be really intimidated with this car, इतना ज़्यादा बलकी है, और ये 6x6 है, और ये rear wheel drive है, मतलब आप समझ सकते हो, इसके अंदर hellcat V8 engine लगा हूँ है, super charge engine है, और ये आपको, मतलब इसको हवावाई बना देगा, इस car की जो bidding हुई थी, इस bidding में ये car, एक लाख डॉलर तक इसकी bidding की गई, आप सोचेंगे के 1 lakh dollars में तो multiple, नई brand new हमर आप खरी सकते हैं, बट ये एक लोती modified one piece हमर है, जो 6x6 है actually, ये एक ही है, single piece है, इसलिए इस car का price इतना ज़्यादा है, इस car में जो पीछे आपको spoiler, wing spoiler मिलता है, ये spoiler, reality में एक aircraft का wing है, Aircraft के wing से बनाया गया है, इस car में काफी ऐसी खासियत हैं, जिसकी कारणी ये car इतने expensive बन जाती है, I hope you like this video, if you do, please give it a thumbs up, इससे हमें और ऐसी वीडियो बनाने की प्रेणा मिलती है, see you again, लिए काऊए है, इससे हैं, बनाचा मिलती है।